असलाम वालेकूं वरहमतुलाही वबराकातू कैसे हैं आप सब उमीद है कि आप सब खैरियत से होंगे तो मैं आज अपने किचन में बहुत ही सिंपल सी एक चीज बनाने जा रही हूं बहुत यूनीक है आम तो पर बहुत कम लोग हैं जो के घरों में बनाते हैं लेकिन मैं क्य मुश्किल तरीका है तो मतलब टाइम टेकिंग है लेकिन यह बहुत ही सिंपल बनता है तो नॉर्मली आपके घर में जो भी मिलाई दूद आता है उस पर अपनी बलाई को उतार लिया करें तो यह मैं उतार के जमा कर लेती हूं तकरीबर मेरी एक मन्त की जो होती है वो इतन है बहुत ही जल्दी से निकल जाता है हमने लेना है सिंपल एक ग्राइंडर यह हम इसमें जग में हम अपनी मिलाई को दो हिससे करके डालेंगे यह फ्रीज थी नॉर्मली डेली पर जो आती है मैं यह करके डबे में डाल डालके इसको फ्रीज कर लेती हूं और फिर जिस टा पानी आड़ किया है 500 ml यानि लीटर से कम ठीक है अब हमने क्या करना है इसको इतना पानी डाल कर अपने इसको हम ब्लेंड करेंगे और मैं आपको बताऊंगे यहां पर कि हमने इसको कितना ब्लेंड करना है और किस पॉइंट पर हमारा जो मखन है वो निकल आता है तो हम इसको चलाते हैं हमने से रोक-रोक के आपने मशीन को चलाना है तो एक चीज़ मैं आपको आपको यहां पर खास बता दूँ कि कुछलोग जो होते हैं इसके फैंड़ापाई करते हैं कुछ और आप यहाँ पर देख सथैरे में आपको दिखाती हूँ कि यह किस तरह से ब्लेंड हो गया है यह तक्रीबन एक फॉर्मिक फॉर्म में यह आ चुका है यह देखें तो अब हमने इसको मजीद ब्लेंड करना है तक्रीबन एक से दो मिनट के लिए हम इसको मजीद ब्लेंड कर लिए तक्रीबन दो मिनट हमने इसको चलाया है अब हम देखते हैं यह देखें कितना मजे का हमारा मखन जो है वो निकलाया है मैक्सिमम मैंने इसको दो तीन मिनट के लिए मैंने चलाया है तो यह देखें हमारा कितना अच्छा सा मखन निकलाया है अब हम क्या करेंगे इसको जिस हमने बरतन में इसको पकाना है हम उसी बतर में इसको निकाल लेंगे इस मदद से इसके पानी को हमने निकाल देना है कि इतना अच्छा मखन है आप इस मखन को भी ऐसे भी रखकर इस्तमाल कर सकते हैं अपने डिफरेंट खानों के साथ स्पेशली साग के साथ मखन बहुत अच्छा लगता है ब्रैट पे देखें इस घर हम सारानिकाल लेंगे कोई गर्म पानी रखर नहीं की ज्रुवित नहीं है कोई थंदा पानी चुशोम की जरुवत नहीं है आपके सामने मेंधिस यूझध के लिए शुरी साइट के लिए ब्लेंड के लिए दुट किया है और पिर भ्यूव हजड़न यूरिए वह को यूट में बाकिный उसको इसके लिए उसको पानी में ऑपनी बाकी की सारी मलाई को इससे एट कर दिंगे हमारे हाँ तकीबन बाहर मार्किर से अगर आप देसी लेने जाए तो तकरीबन 2500 यानीन 1500 स का मिलता है एक किलो देसी की तो आप अगर एक महीने की मलाई को भी। इससे जमा करते हैं तो तक्रीबन निकाल सकते हैं और फ्रेश निकलता है अपने हाथ से निकालें तो यह अब हम इसको भी चलाएंगे तैक करीबन एक मिनट के लिए चलाएंगे यहाँ पर मैं एक बात मेंशन कर दूं कि यह देखें इस फॉर्म में यह ज़ाग से बन जाती है अक्सार लोग इसी को इतार लेते हैं समझते हैं कि यह मखन निकला ओभी अभी हमने इसको एक मिनट के लिए ब्लेंड कर दिया है अब हम अजीद धो मिनट के लिए इसको ब्ले कि जो है वो मेंचे के लिए कहां मिनृत क्या है कि बारी कि इसको मार मतशन निकला इस पोजीशन पर ज है यह मक्खन निकला है मैं थोड़ा समय को काम करका दिखाती है यह मुख खाल है जिसको हमें निकालना है और यह थोड़ा ऐसे थिक फॉर्म में होता है ऐसे तो अब हम इसको भी निकाल लेते हैं अपने बड़तन में जिस में हमने इसको कुक करना है ऐसे हम इसको निकाल लेते हैं पानी को निकाल लेंगे इसे हम इसको निकाल लेंगे इस तरह हम सारा मखन निकाल लेंगे तो यहां पर हमने मखन को निकाल लिया है इसके अंदर यह देखे थोड़ा सा पानी आया निकल रहा है इसमें हमने मखन को साइट पर करना है और इस पानी को इसके अंदर से इच्छे से निकाल लेना है अब हम इसे कुक करेंगे अब हमने इसको अपने स्टोफ पर रख दिया है अब हम फ्लेम ओन करेंगे फ्लेम हमने यहां पर हाई पर रखनी है तक कि यह जल्दी से मेल्ट हो जाए और इसमें से पानी जो है न वो सारा रिलीज हो जाएगा और वो हमारा जो है वो देशीगी बनना शुरू हो जाएग तो फ्लेम हमने यहां पर देखें हाई रखी हुई है अब यह देखें यह मेल्ट होना शुरू हो चुका है अब जैसे ही मेल्ट होगा हाईस्ता हाईस्ता इसमें से जाग बनेगी और जाग जो है वो हाईस्ता हाईस्ता से पक कर देशीगी में कनवर्ट हो जाएगी यह देखिए यह मेल्ट हो रहा है अब हम इसे पांच मिनिट के लिए ऐसे मेल्ट होने देते हैं फिर मैं आपको दिखाती हूं इसकी क्या पॉजिशन इस तरहां से यह देखें इस सारा मेल्ट हो चुका है अब जाग बन रही है और आप यह देख रहे हैं साइडों पे सारा यालो यालो सा बन रहा है यानि यह हमारा देशी की बनना शुरू हो गया है यह देखें कैसे इसमें जाग आ रही है और यह उपर की तरफ आ रहा है तो एक चीज़ का दिखान रखना है कि जब यह पक रहा हो तो कोशिश करें कि आप इसके पास ही खड़े रहे हैं फ्लेम ह और हाई के बीच में जो है फ्लेम रखना है और इसको पास ही खड़े होके पकाना है ताकि अच्छे से पक जाए और आपको समझ आ जाजाए कि यह गी निकलना शुरू हो गया यह वाइड जो जितना भी मिटीलर यह सारा खतम हो जाएगा और पूरा जो है वह और आपके ज जाग इसकी नीचे बैट जाए और हमारा गी निकला है तो अभी हाँ पर हमने अपने फ्लेम को मीडियम तो लो कर दिया है तो हम इतने ही रिचूले के ओपर इसको पकने के लिए छोड़ देंगे तकरीबन पांच मिनुट के लिए यहां पर यह देखें अब जाग बैट च देशी की कितने अच्छे से निकल आया है अब हम इसको अपने बर्तन में पोर करेंगे अब आपने क्या करना है कि एक बरतन लेना है स्टील का लीजेगा क्योंकि गरम होता है तो हम इसके अंदर इसको डालकर निकाल के फिर मैं आपको दिखाती हूँ हमारा हूम में डेशी